सर्दियों का इंतज़ार हर एक गार्डनर को रहता है। सर्दियाँ आने पर वह रंग बिरंगे फूलों से अपने गार्डन को गुलजार कर देता है। फ्रेंड्स, अगर आप बहुत बिज़ी हैं या पूरा साल gardening को टाइम नहीं दे पाते तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप विंटर gardening ज़रूर किया करें। इसमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती और समर के कंपेयर में विंटर में बार बार पौधों को पानी भी नहीं दे, देना पड़ता। बस nursery जाएँ, रेडीमेड बीस तीस रुपये में मिलने वाले कुछ फ्लावरिंग plants को लगाकर ही फूलों का मज़ा ले सकते हैं। दो से तीन घंटे की धूप वाली सुंदर बालकनी की रेलिंग पर कुछ फ्लावरिंग plants लगा दे और बस बात खत्म। Hello friends, once again welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में शेयर करूंगी सर्दियों के सुंदर हैवी फ्लावरिंग plants जिन्हें आप इस टाइम अपनी लोकल nursery से बहुत ही मिनिमम प्राइस में यानी कि बीस तीस रुपए में लाकर अपने गार्डन को गुलजार कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जो फ्लावरिंग प्लांट आप देख रहे हैं ये है डहेलिया। इसे बादशाह पसंद भी कहा जाता है। ये भी विंटर का बेहद ही खूबसूरत एक हैवी फ्लावरिंग प्लांट होता है और इस टाइम अगर आप nursery जा रहे हैं तो आप इस डहेलिया फ्लावरिंग प्लांट को ज़रूर अपने गार्डन में ऐड करें। इसके फ्लावर्स बहुत ही खूबसूरत होते हैं और काफ़ी बिग साइज़ के होते हैं, जिसमें आपको रंग बिरंगे फूलों वाले पौधे बहुत ही मिनिमम प्राइस में यानी कि तीस रुपये तक जो है वो आपको मिल जाएंगे। यानी कि तीस रुपये में आप एक बहुत ही सुंदर सा गार्डन जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप पूरा साल gardening करना पसंद नहीं करते तो विंटर में बहुत ही सस्ते में और बहुत ही कम केयर में आप एक छोटा सा गार्डन क्रिएट कर सकते हैं। और इसके फूल काफ़ी खूबसूरत होते हैं और महीनों तक इनके पौधों पर इनके फूल जो हैं वो बने रहते हैं। फ्रेंड्स, सर्दियों में nursery का विज़िट करना भी बहुत ही अच्छा लगता है। सुनहरी धूप में फूलों को निहारते हुए और वक्त कैसे बीत जाता है पता ही नहीं चलता। सो नवंबर दिसंबर में अगर आप nursery जाएं तो क्राइसेंथेमम फ्लावरिंग प्लांट को ज़रूर अपने गार्डन में लगाएं। इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ होती हैं जिसमें रंग बिरंगे फूलों वाले पौधे आपको nursery में सिर्फ और सिर्फ तीस चालीस रुपये तक मिल जाएंगे। और इसमें आपको अलग-अलग, अ, फ्लावरिंग plants के, अ, अलावा इसमें बहुत सारे साइजेस के फ्लावरिंग प्लांट भी आपको मिल जाएंगे। छोटे फूलों के अलावा इसमें बहुत ही बिग साइजेस के फ्लावरिंग प्लांट भी बहुत ही सुंदर लगते हैं। फ्रेंड्स, क्राइसेंथेमम एक परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है। समर में भी ये पौधे आसानी से सेव हो जाते हैं और सीज़न आने पर आप इन पौधों को फ्री में इनकी cutting को ग्रो करके आप नए नए पौधे फ्री में बना सकते हैं। यानी वन टाइम इन्वेस्टमेंट है। और बेस्ट पार्ट ये है, ये इनके जो फूल होते हैं इनके पौधों पर महीनों तक आपके गार्डन में खिलते रहेंगे। जब भी आप इन पौधों को लगाएं तो वेल ड्रेन मिट्टी में लगाएं। इसे फ्रेंड्स आठ से दस इंच के गमले में लगाना बेस्ट रहता है और फ्लावर्स के ब्लूमिंग के लिए आप इन्हें फुली सन में रख सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जो फ्लावरिंग प्लांट आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है डायंथस फ्लावरिंग प्लांट। ये भी विंटर का बेहद ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है और इसके भी रंग बिरंगे फूलों वाले पौधे आपको nursery में बहुत आसानी से बीस पच्चीस रुपए तक आपको मिल जाएंगे। और इस पौधे की हाइट भी छोटी-छोटी रहती है, यानी कि ये पौधे आप छोटे कंटेनर में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। हैंगिंग बास्केट भी इसकी बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है।
फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ पर सजेस्ट करूँगी कि अगर आप इस टाइम nursery जाकर पौधे ले रहे हैं, स्पेशली विंटर फ्लावरिंग plants, तो आप बनी बनाई फूलों वाली पौध लें, या, यानी कि जिस पर ऑलरेडी फ्लावरिंग हो रही है वही वाले plants लें, क्योंकि अगर आप इस टाइम सस्ते में सैपलिंग्स लेकर अपने गार्डन में शामिल कर लेते हैं तो सैपलिंग्स को बड़ा होने में और फ्लावरिंग आने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो इससे बेटर है कि आप बनी बनाई फूलों वाली पौध ही लाकर अपने गार्डन में शामिल करें। तो ये देखिए, ये मेरे गार्डन में मैंने लगाए हुए हैं ये डायंथस फ्लावरिंग प्लांट। रेलिंग में ये छोटे छोटे कंटेनर में आप ज़रूर ग्रो करें, इनकी हाइट भी ज़्यादा नहीं रहती और ये बहुत ही हैवी ब्लूमिंग करती है और समर में भी ये पौधे आसानी से सेव हो जाते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जो फूलों वाला पौधा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है पिटूनिया फ्लावरिंग प्लांट। और पिटूनिया मुझे लगता है ये सबका फेवरेट विंटर का फ्लावरिंग प्लांट होता है। इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ होती हैं जिसमें आपको सिंगल पेटल, डबल पेटल और उसके अलावा इसके रंग बिरंगे फूलों वाले पौधे nursery में बहुत आसानी से आप बीस पच्चीस रुपये तक लाकर अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं। इससे भी आप छोटे कंटेनर से लेकर आप इसे हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं। ये पौधे बहुत ही तेज़ी से फैलते चले जाते हैं। तो ये भी फ्लावरिंग प्लांट आप ज़रूर अपने गार्डन में शामिल करें। मुझे लगता है इस तरह के कुछ दस बारह पौधे आपको ज़रूर रंग बिरंगे अपने गार्डन में शामिल करने चाहिए, जो लेट विंटर तक टाइम टू टाइम बहुत ही हैवी फ्लावरिंग करते रहते हैं। फ्रेंड्स, पिटूनिया फ्लावरिंग प्लांट को जब भी लगाएं वेल ड्रेन मिट्टी में लगाएं, सिक्स टू एट इंच के पॉट में लगाएं या किसी शैलो पॉट में भी आप इनको ग्रो कर सकते हैं। और दो से तीन घंटे की धूप इन पौधों की ब्लूमिंग के लिए बहुत ही ज़रूरी होती है। फ्रेंड्स, विंटर में अगर आपके गार्डन में कम धूप आती है तो ऐसे में आप इम्पेशंस फ्लावरिंग प्लांट को ज़रूर nursery से लाकर अपने गार्डन में लगाएं। और इन पौधों को ब्लूमिंग के लिए बड़े ज़्यादा धूप की नेसेसिटी नहीं होती, यानी कि ये शेड लविंग फ्लावरिंग प्लांट है। शेड में भी ये बहुत अच्छी ब्लूमिंग करते हैं। और इसके अलावा इसके रंग बिरंगे फूलों वाले पौधे आप सिर्फ बीस तीस रुपये तक लाकर अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं। और इसके भी रंग बिरंगे फूलों वाले पौधे आपको आसानी से आपको आपकी लोकल nursery में मिल जाएंगे। इन पौधों की हाइट भी छोटी छोटी रहती है, यानी ये पौधे ऐसे हैं जिन्हें आप छोटे कंटेनर में शैलो पॉट में ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि इनकी जो जड़ें होती हैं वो बड़ी ज़्यादा डीप नहीं जाती है, जिसके चलते इनको बड़े वाले पॉट की ज़रूरत नहीं रहती है। तो अगर आपके घर में कम जगह है या फिर कम धूप आती है तो आप ऐसे में इम्पेशंस फ्लावरिंग प्लांट को ज़रूर अपने गार्डन में शामिल करें। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जो फ्लावरिंग प्लांट आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है बेगोनिया फ्लावरिंग प्लांट। ये एक सकुलर टाइप का फ्लावरिंग प्लांट होता है और ये पौधे भी कम धूप में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करते हैं। और ये सकुलेंट होने की वजह से इनको वाटर की नेसेसिटी भी नहीं रहती। इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ होती हैं, जैसे कि स्क्रीन पर ये देख रहे हैं, ये ग्रीन पत्तों वाली वेराइटी है। और इसके अलावा फ्रेंड्स इसमें रेड लीव्स वाली भी वेराइटी आप देख रहे हैं। तो ये भी बेहद ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है। ये पौधा थोड़ा सा कॉस्टली भी मिल सकता है, यानी चालीस पचास रुपये तक आप इनको लाकर अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं। इन और अगर आपके घर में कम धूप आती है और अगर आप ज़्यादा मेहनत नहीं करना चाहते, बार बार पौधों को वाटरिंग नहीं करना चाहते, तो ऐसे में बिगोनिया प्लांट आपके लिए एक बेस्ट चॉइस है।
फ्रेंड्स, गेंदा जिसे मैरीगोल्ड कहा जाता है, ये भी विंटर का ऐसा फ्लावरिंग प्लांट होता है जिसके बिना हमारा विंटर गार्डन अधूरा होता है। और ये ऐसे फूल होते हैं जो डेली बेसिस पर पूजा में यूज़ किए जाते हैं और इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ ऐसी भी होती है जो पूरा साल ग्रो की जाती है। तो इसकी भी बहुत सारी वेराइटीज़ आप सिर्फ और सिर्फ पंद्रह बीस रुपये तक लाकर अपने गार्डन में ढेरों इसके फूलों वाले पौधे जो हैं वो लगा सकते हैं। और इसके भी फूल जो होते हैं फ्रेंड्स, वो काफ़ी टाइम तक अपने पौधों पर बने रहते हैं। और बेस्ट पार्ट ये है कि इन पौधों को आप एक बार अगर अपने गार्डन में लगाएंगे, फिर cutting से ग्रो करके इनके नए नए पौधे टाइम टू टाइम आप बना सकते हैं। तो ये भी विंटर का बेस्ट फ्लावरिंग प्लांट है जिसे आप बहुत ही कम दाम में लाकर अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जो फ्लावरिंग प्लांट आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है पेंटास फ्लावरिंग प्लांट। ये एक परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है जो पूरा साल बहुत ही हैवी ब्लूमिंग करता है और जिन इलाकों में बहुत ज़्यादा ठंड नहीं रहती है ऐसे में आप पेंटास फ्लावरिंग प्लांट भी लगा सकते हैं। परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है और जिसे आप 80 से 100 रुपये तक लाकर अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं और इन पौधों को cutting से ग्रो करना भी बहुत ज़्यादा ईजी रहता है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जो फूलों वाला पौधा आप इस टाइम पर अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं वो है साल्विया फ्लावरिंग प्लांट। और रेड साल्विया मेरा बड़ा ही फेवरेट प्लांट है। वैसे तो इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ होती है, लेकिन जो रेड वाला फ्लावरिंग प्लांट होता है इसकी कॉमन वेराइटी होती है एंड इसमें हाइब्रिड वेराइटी भी होती है जिसमें रंग बिरंगे फूलों वाले पौधे आप सिर्फ और सिर्फ बीस पच्चीस रुपये तक लाकर अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं। यानी कि अगर आप पूरा साल आपके पास टाइम नहीं है gardening करने के लिए तो कोई बात नहीं, आप बहुत ही मिनिमम प्राइस में विंटर में कुछ फूलों वाले पौधों को अपने गार्डन में शामिल करके ढेरों फूलों का मज़ा ले सकते हैं। तो ये पौधे भी बहुत ही बेस्ट फ्लावरिंग प्लांट है जिसे आप वेल ड्रेन मिट्टी में लगाएं। सिक्स टू एट इंच का पॉट इस पौधे के लिए सफिशेंट रहता है। फ्लावर्स की ब्लूमिंग के लिए आप इन्हें फुली सनी एरिया में रखें। नेक्स्ट वन जो प्लांट आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है पॉन्सेटिया। फ्रेंड्स, ये पौधा थोड़ा सा कॉस्टली रहता है। ये पौधा आप दो सौ ढाई सौ रुपये तक लाकर अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। इसके ग्रीन फॉलिएज के ऊपर वाइट वाइब्रेंट कलर की मॉडिफाइड लीव्स होती हैं। पॉन्सेटिया रेड इसकी कॉमन वेराइटी होती है एंड इसमें और भी अदर इसकी वेराइटीज़ रहती हैं। डार्क ग्रीन वाले फॉलिएज पर सर्दियों की शुरुआत में से ही डार्क रेड लीव्स निकलना शुरू हो जाती हैं और इसमें छोटे-छोटे फ्लावर्स भी आते हैं। फ्रेंड्स, पॉन्सेटिया की मिट्टी खाद भी हमेशा दूसरे पौधों की तरह वेल ड्रेन होनी चाहिए। ज़्यादातर लोगों के घर में पॉन्सेटिया के मरने का एक ही कारण होता है, वो है ज़्यादा पानी देना। यानी कि इसके पानी तभी आप इसे दें जब इसकी मिट्टी जो है वो सूख जाए और इसे फ्रेंड्स ब्राइट लाइट वाली जगह पर रखिए। फ्रेंड्स, समर के कंपेयर में विंटर में हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, तो हम अपने मनपसंद का कोई भी फ्लावरिंग प्लांट बहुत ही सस्ते में लाकर अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं। गजानिया भी विंटर का बेहद ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है और इसके फूल काफ़ी खूबसूरत होते हैं। और इसके फूल, फूलों की खूबसूरती मुझे इसलिए भी अच्छी लगती है क्योंकि इसमें एक ही फूल में आपको डिफरेंट डिफरेंट शेड्स जो हैं वो मिल जाएंगे।
और सूरज के उगने के साथ इसके जो फूल हैं वो खिलना शुरू हो जाते हैं और शाम को इसके फूल जो हैं वो अस्त, सूर्य अस्त के साथ ही ये बंद हो जाते हैं। नेक्स्ट डे फिर ये इसी तरह से खिलते रहते हैं और छः सात दिन तक इनके जो फूल हैं इनके पौधों पर बने रहते हैं। तो ये भी बेस्ट विंटर का फ्लावरिंग प्लांट है जिसे आपको ज़रूर अपने गार्डन में शामिल करना चाहिए। फ्रेंड्स नेक्स्ट है पेंसी, जिसे मंकी फ्लावर या तितली फूल भी कहा जाता है। ये भी बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट होता है। इसका फेस काफ़ी अच्छा होता है। ये पौधा भी छोटा छोटा ही रहता है। सो इसे भी आप छोटे छोटे कंटेनर में लगा सकते हैं। और ये पौधे भी लेट विंटर तक आपके गार्डन में बने रहते हैं और अच्छी टाइम टू टाइम अच्छी फ्लावरिंग करते रहते हैं, जिसे आप छोटे कंटेनर में हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं। फ्रेंड्स वर्बीना भी आप बहुत ही मिनिमम प्राइस में लाकर अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं। और इसके फूल जो होते हैं फ्रेंड्स गुच्छों में आते हैं। छोटे छोटे इसके फ्लावर्स होते हैं बट बहुत ही तेज़ी से ये पौधा पूरे पॉट को कवर कर लेता है और इसकी भी हाइट छोटी छोटी ही रहती है। तो ये पौधे भी आप बहुत ही मिनिमम प्राइस में पंद्रह बीस रुपये तक लाकर अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट है प्राइम रोज़। प्राइम रोज़ भी विंटर का बेहद ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट होता है। ये पौधा भी बहुत ही मिनिमम प्राइस में यानी कि चालीस पचास रुपये तक लाकर अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं। इसमें भी बंचेस में फ्लावर्स आते हैं और ये भी पौधा बहुत जल्दी पूरे पॉट को कवर कर लेता है। हमारे जितने भी जो विंटर फ्लावरिंग प्लांट होते हैं वो छोटे छोटे कंटेनर में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करते हैं। और ये भी एक शेड लविंग फ्लावरिंग प्लांट, अगर आपके विंटर में बहुत ही कम धूप आती है तो ऐसे में आप प्रिमला फ्लावरिंग प्लांट को ज़रूर अपने गार्डन में शामिल करें और वाटरिंग इन पौधों को तभी दें जब इनकी मिट्टी जो है वो ड्राई हो जाए। फ्रेंड्स नेक्स्ट वन जो फ्लावरिंग प्लांट आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है साइक्लामेन फ्लावरिंग प्लांट और ये पौधे भी शेड लविंग फ्लावरिंग प्लांट होते हैं। ये एक सकुलेंट टाइप का फ्लावरिंग प्लांट होता है जो बल्ब से ग्रो किया जाता है और इसके भी रंग बिरंगे फूलों वाले पौधे अगर आपको नर्सरी में कहीं पर दिख जाएं तो आप ज़रूर इसे लाकर अपने गार्डन में शामिल करें। और ये पौधे भी, इनको भी ब्लूमिंग के लिए बड़े ज़्यादा धूप की नेसेसिटी नहीं होती। फ्रेंड्स नेक्स्ट वन जो प्लांट आप इस टाइम पर ज़रूर अपने विंटर गार्डन में शामिल करें वो है ऑर्नामेंटल कैबेज। हालांकि इस ये एक सजावटी पौधा होता है, इसके फ्लावर्स तो नहीं होते बट इसकी जो खूबसूरती इसके रंग बिरंगे पत्तों में होती है और इसके पत्तों के कलर के लिए आप इन्हें फुली धूप में रखकर ग्रो करें। और ये पौधे भी आप सिर्फ और सिर्फ चालीस पचास रुपये तक लाकर अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं। एंड नेक्स्ट वन जो फ्लावरिंग प्लांट आप देख रहे हैं ये है जेरेनियम। जेरेनियम भी विंटर का बेहद ही खूबसूरत एक शेड लविंग फ्लावरिंग प्लांट होता है। इसकी भी बहुत सारी वेराइटीज़ होती हैं। दे, देसी वाली जो होती है फ्रेंड्स उसमें रेड कलर कॉमन वेराइटी होती है। सो, अगर आप बहुत ही सस्ते में विंटर गार्डन क्रिएट करना चाहते हैं तो नर्सरी जाकर इन सुंदर सुंदर फूलों वाले पौधों को बहुत ही मिनिमम प्राइस में लाकर आप अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं। आई होप आज की वीडियो आप सबके लिए यूज़फुल रही होगी। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो please do like, share, comment and subscribe my channel. Thank you friends, stay blessed and bye bye.